बंदर और बंदरगाह का गधा। एक गांव में एक बंदर मंगल रहता था। मंगल बहुत ही नटखट और हंसमुख था। वह हर दिन गांव के लोगों की मनोरंजन करता और उन्हें हंसाता रहता। लोग उसकी खुशियों से प्रभावित हो जाते थे और वह उनके लिए एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया था। एक दिन एक दिलचस्प मार्ग से बंदर बंदरगाह की ओर चला गया। वह बंदरगाह में एक गधा गोपाल को देखा जो बहुत ही उदास और उबाऊ दिख रहा था। मंगल उसके पास गया और पूछा, अरे गोपाल भैया, आप इतने उदास क्यों हो रहे हो? गोपाल ने उदासी से कहा, मेरी जिंदगी में कोई चीज नहीं है। मुझे सिर्फ कंधों पर भारी बोझ उठाने का काम मिलता है और कोई मजाक नहीं करता। मेरी जिंदगी उबाऊ हो गई है। मंगल ने गोपाल को हंसाते हुए कहा, भैया, आपको क्या पता है कि जिंदगी में मजा और खुशी खुद हमें ढूंढनी पड़ती है। अगर आप दुखी रहेंगे और खुश नहीं रहेंगे तो आपको खुशी कभी नहीं मिलेगी। गोपाल चिंतित हो गया और सोचने लगा। फिर वह मंगल से पूछा, तो आप मुझे यह बता सकते हैं कि मैं कैसे अपनी जिंदगी को खुशहाल और मजेदार बना सकता हूँ? मंगल ने अपने हंसमुख चेहरे से कहा, भैया, आप अपनी जिंदगी में थोड़े से मजे और हंसी ढूंढिए। जब आप खुद मुस्कुराएंगे और दूसरों को हंसाएंगे तो आपको खुशी मिलेगी। आप जो कर्म करते हैं वही आपको मिलता है। गोपाल ने धीरे धीरे अपना दृष्टिकोण बदला और अपनी जिंदगी को खुशहाल और मजेदार बनाने का निर्णय लिया। वह मंगल के उपदेशों को मानते हुए अपने काम में मन, बोध और उमंग लेने लगा। धीरे धीरे गोपाल की जिंदगी बदलने लगी। उसने खुद को और दूसरों को हंसाना सीख लिया। लोग गोपाल के साथ रहने में खुश होने लगे और उसके द्वारा आपसी मजाक और हंसी का माहौल बढ़ा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमारी जिंदगी हमारे आप पर निर्भर करती है। हमें खुद को और दूसरों को हंसाना और मजे करना चाहिए, क्योंकि यही हमें खुश रखेगा और जीवन को मजेदार बनाएगा।